Hi dear and welcome back to educaptain. So यार आज हम प्रॉपर ये वाला सेशन ना Idioms एंड फ्रेजेस को डेडिकेट करने वाले हैं और ये इस तरीके से मैंने सेशन बनाया हुआ है आपका कि आप चाहोगे भी ना कि मुझे इडियम एंड फ्रेजेस भूलने हैं तो भी आप भूल नहीं पाओगे। बच्चे करते क्या है, एक लिस्ट ले लेते हैं इडियम एंड फ्रेजेस की और उसको डेली बेसिस पे रट्टा मारना उसका शुरू करते हैं, जो कि बहुत ही खराब एक अप्रोच होती है। इडियम एंड फ्रेजेस को सही तरीके से कैसे पढ़ा जाता है आज वाले सेशन के अंदर हम सीखने वाले हैं। और इस वाले सेशन के अंदर मैं आपको 50 तो देखो ठीक है कहने के लिए, बट मैं 50 से ज़्यादा ही आपको इडियम एंड फ्रेजेस कराऊंगा। इससे पिछली बार, इससे लास्ट सेशन में मैंने टॉप 100 वोकैबुलरी जो है आपके लिए डाली थी, वो वाले वर्ड्स जो कि CUET से बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट है, जो कि IPMAT Indore, Rohtak, JIPMAT सबसे बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है, वो सारे ही वर्ड्स मैंने इस सेशन के अंदर डाले हुए हैं। और ये जो आज हमारा इडियम एंड फ्रेजेस का सेशन होने वाला है, ये भी हमारा proper CUET point of view से रेलेवेंट होने वाला है, IPMAT point of view से रेलेवेंट होने वाला है, क्राइस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा रेलेवेंट होने वाला है। ठीक है, तो बिना समय वेस्ट किए चलते हैं आगे। और आगे बढ़ने से पहले देखो यार, बहुत से बच्चों की हमारे पास बिल्कुल एंड डेज के अंदर क्वेरी आ रही है कि सर बैच के अंदर हमें जो है एडमिशन दे दीजिए। ये चीज़ अभी पॉसिबल नहीं हो पा रही है हमें, हम एडमिशन्स नहीं दे सकते, हमने एडमिशन्स बंद कर दिए हैं। आप अगर वो स्टूडेंट हो जो कि इस वीडियो को बहुत ही बाद में देख रहे हो तो येस, आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक नंबर आपको मिल रहा होगा, वहाँ से हमारा जो भी लेटेस्ट बैच है, जो भी अभी अपकमिंग हमारा बैच है, उससे रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो। बाकी करंट अभी जो है हम कोई भी बैच के अंदर, अ, एडमिशन्स नहीं ले रहे हैं। और अगर आपको फिर भी इनरोल करना है तो आप हमारी मॉक टेस्ट सीरीज़ के अंदर इनरोल कर सकते हो। इसके अंदर आपको टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, क्वेश्चन बैंक्स मिल जाते हैं। मॉक टेस्ट के आपको क्वांट और LRDI की अगर मैं बात करूं तो आपको वीडियो सॉल्यूशंस मिल जाते हैं, आपको मॉक टेस्ट मिल जाते हैं प्रॉपर डोमेन के, आपको जनरल टेस्ट, आपको English language, IPMAT Indore, Rohtak, JIPMAT, Christ university, IP university, आपका सेंट जेवियर्स मुंबई, सबके आपको प्रॉपर यहाँ पे मॉक टेस्ट हमारे अवेलेबल हो जाते हैं। सो, अ, आप चाहते हैं तो आप इसके अंदर इनरोल कर सकते हैं। सो, बिना समय वेस्ट किए चलते हैं हमारे Idioms एंड फ्रेजेस की तरफ। यार देखो, इडियम एंड फ्रेजेस को सबसे बेस्ट तरीका पता है क्या पढ़ने का? थीम बेस्ड पढ़ना। अब ये थीम बेस्ड क्या है? आपने यहाँ पे हमने एक थीम रखी, let's say blood, ठीक है, ये ब्लड हमने एक थीम रखी। अब इस ब्लड के इर्द गिर्द जितने भी रिलेवेंट हमारे इडियम एंड फ्रेजेस होते हैं तो हम याद करेंगे। जैसे कि सबसे पहला है हमारा ब्लू ब्लड। ब्लू ब्लड का मतलब होता है अ मेंबर ऑफ एरिस्टोक्रेसी, मतलब कि जो बोलते हैं ना बड़-, बड़ा ही रईस खानदान का बंदा है, उसको हम बोलते हैं ब्लू बर्ड, ठीक है। और हम सभी ब्लू बर्ड है यार, सभी बहुत अच्छी फैमिली को बिलोंग करते हैं, तो that is blue bird.
नेक्स्ट है हमारा बैड ब्लड। बैड ब्लड का मतलब होता है feeling of ill, ill will, anger and hostility. जब आप बहुत ही एंगर, बहुत ही इल फील करते हो तो वहाँ हम ये ईडियम बैड ब्लड जो है यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारा blood running cold. Blood running cold का मतलब होता है टू बिकम वेरी फ्राइटेंड, उसका मतलब होता है हमारा बैड रनिंग कोल्ड, ठीक है, सॉर्टेड है। नेक्स्ट है हमारा in cold blood. Cold blood का मतलब होता है जो कि बहुत ही अनइमोशनल मैनर के अंदर चीज़ की जाए। जैसे कि आपने देखा होगा जो हमारे मर्डरर्स होते हैं वो एक्चुअली करते क्या है, वो किसी का भी मर्डर कर देते हैं, मतलब वो बड़ी बेरहमी से काम करते हैं। तो जब कभी भी बहुत अनइमोशनल मैनर के अंदर चीज़ की जाए उसको हम कहते हैं in cold blood, sorted. Next है हमारा flesh and blood. Flesh and blood हमारा जो ईडियम है वो यूज़ किया जाता है जो कि हमारी फैमिली होती है, वहाँ पे हम इस वर्ड, इस ईडियम को यूज़ करते हैं। ये बेस्ट तरीका है हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस को याद करने का। ब्लड से रिलेवेंट जितने भी हमारे हैं इर्द गिर्द रखते हैं, याद कर लेते हैं, बेस्ट अप्रोच होती है। नेक्स्ट हमारी थीम है नेक। आप इमेज भी देख सकते हैं यहाँ पे। नेक का हमारा जो पहला ईडियम है आज हमारा breathe down neck. Breathe down neck का मतलब होता है जब आप किसी चीज़ को बहुत ही क्लोजली ऑब्जर्व करो, है ना, that is breathe down neck, वहां पे आप यूज कर सकते हो ईडियम। नेक्स्ट है हमारा a yoke around neck. A yoke around neck का मतलब होता है आ, किसी चीज़ के लिए बर्डन, है ना, बर्डन बन जाना, that is yoke around, around neck. जैसे कि मान लो, uh, मान लो मैं मैकेनिक हूँ, ठीक है, मैं मैकेनिक हूँ, अब मैं एक कार जो है वो रिपेयर कर रहा हूँ, अब उस कार के अंदर कुछ ऐसी चीज़ आ गई जो कि मुझसे रिपेयर हो ही नहीं पा रही है, तो मेरे लिए वो बर्डन बनती जा रही है, that is a yoke around neck होना, सॉर्टेड। नेक्स्ट है हमारा stick one's neck out. Stick one's neck out का मतलब होता है टू do something dangerous. जब आप बहुत डेंजरस चीज़ें करते हो that is stick one's neck out, वहाँ यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारा break one's neck. Break one's neck का मतलब होता है कि भाई आपने जो है बिल्कुल गर्दन तोड़ मेहनत कर ली। गर्दन तोड़ का मतलब है कि भाई आपने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया उस काम को करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा up to one's neck. Up to one's neck का मतलब होता है to have a lot of something busy completely, मतलब कि आपकी प्लेट जो है ना वो फुल है काम से, है ना, बहुत बिजी हो, that is up to one's neck कि भाई मेरा काम बिल्कुल हलक तक भरा हुआ है। बोलते हैं ना कि भाई मैं तो हलक तक भरा हुआ हूँ, मतलब कि मेरे पास, मेरे पास बहुत काम है करने के लिए भी, ठीक है। नेक एंड नेक का मतलब होता है to compete at equal level. बोलते हैं ना कि भाई मतलब आमने सामने बिल्कुल वन टू वन लड़ लो, है ना, सीधा सीधा लड़ लो, आ जाओ, है ना, सिंगल सिंगल लड़ लो, बोलते हैं सिंगल सिंगल लड़ लो। तो नेक टू नेक मतलब कि इक्वल कम्पीट करना, है ना, बोलते हैं ना कि झुंड में क्या आ रहे हो भाई, सिंगल सिंगल लड़ाई करो, है ना, मतलब कि एक इक्वल लेवल पे आकर लड़ाई करना, सॉर्टेड, कम्पीट करना, लड़ाई नहीं कम्पीट करना, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा बोन, हमारी थीम है बोन, तो हमारा पहला ईडियम है bone of contention. Bone of contention का मतलब होता है एक मैटर ऑफ डिस्प्यूट, ठीक है, कि जड़ क्या है भाई, लड़ाई दंगे की जड़ क्या है, ठीक है। जैसे कि मान लो दो स्टूडेंट आपस में लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, किस लिए लड़ रहे हैं कि भाई मॉनिटर जो है मैं बनूंगा, मैं बनूंगा, लड़ रहे हैं आपस में, तो वही बोन ऑफ कंटेंशन मतलब मैटर ऑफ डिस्प्यूट, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा close to the bone. Close to the bone का मतलब होता है of a remark likely to offend something, है ना, कुछ ऐसा आपने रिमार्क दे दिया जो कि सामने वाले को जो है भाई ऑफेंड कर देगा, बुरा लग जाएगा उसको बहुत ज़्यादा, है ना, close to the bone. Next है भाई हमारा एज ड्राई एज बोन। देखो आपने अगर बोन को देखा होगा ना तो बोन कैसी हो जाती है, बहुत सूखी हो जाती है। तो एज ड्राई एज बोन का मतलब होता है वो चीज़ जो कि बिल्कुल ही सूख चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा bone to pick. Bone to pick का मतलब होता है grievance that need to be talked out, ठीक है, मतलब बात करनी चाहिए जिस पे, मुद्दे पे बात होनी चाहिए, ठीक है, बोन टू बी पिक, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा down to the bone. Down to the bone का मतलब होता है कंप्लीटली, एंटायरली, ठीक है। कट टू the bone का मतलब सेवरली रिड्यूस्ड, किसी चीज़ की आपने किसी चीज़ की इंटेंसिटी कम कर दी, that is cut to the bone करना, सॉर्टेड। नेक्स्ट है भाई हमारा शोल्डर। इसका हमारा जो आज पहला वर्ड है, जो हमारा पहला ईडियम होगा शोल्डर के लिए, वो होगा an act of disregarding something. आपने किसी को डिसरिगार्ड कर दिया, that is cold shoulder करना। कोल्ड शोल्डर का मतलब ये नहीं कि ठंडा शोल्डर दिखा दिया, नहीं नहीं, कोल्ड शोल्डर का मतलब है कि आपने उसकी रिस्पेक्ट ही नहीं की, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रब शोल्डर्स। रब शोल्डर का मतलब होता है to meet and spend time with someone, ठीक है, किसी के साथ है ना बैठे हो ऐसे शोल्डर से शोल्डर रब कर रहे हो, इसका आप ऐसे समझ सकते हो कि शोल्डर आप रब किसी से जब भी करोगे जब कोई आपके साथ बैठा होगा, है ना, तो रब शोल्डर मतलब to meet and spend time with someone. Straight from the shoulder का मतलब होता है to be frank and direct, जो बहुत ही फ्रैंक हो जाए, बहुत ही डायरेक्टली बात करे, मतलब straight from the shoulder, short sorted. Next है भाई हमारा on someone's shoulder. Someone's shoulder का मतलब होता है किसी पे रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाना, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारे head and shoulder. Head and shoulder का जैसे वो शैम्पू भी आता है हमारे हेड एंड शोल्डर का मतलब। हेड एंड शोल्डर का मतलब होता है किसी से सुपीरियर होना, है ना, to be superior to someone मतलब हेड एंड शोल्डर। सॉर्टेड वाली बात। नेक्स्ट हमारी थीम है भाई हार्ट। हार्ट से हमारा जो पहला ईडियम हमें निकल के आता है that is after my own heart. After my own heart का मतलब होता है person of the same interest, मतलब कि मान लो आ, मुझे पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है, है ना, तो आफ्टर my own heart का मतलब होगा कोई ऐसा बंदा मैं यहाँ वहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ जिसको भी पढ़ाना बहुत इंटरेस्टेड लगता हो, है ना, सेम इंटरेस्ट के जो लोग होते हैं वहाँ पे हम यूज़ करते हैं after my own heart. Sorted.
टेक टू हार्ट का मतलब होता है टेक समथिंग सीरियसली। भाई बोलते हैं ना भाई दिल से क्यों ले रहा है यार, इतना दिल पे मत लगा, मैंने तो बहुत ही मजाक में बोला था, है ना। तो टेक, टेक टू हार्ट का मतलब होता है टेक समथिंग सीरियसली, राइट। भाई मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने इसके नोट्स प्रॉपर बनाओगे, ठीक है, इसके नोट्स बनाते हुए चलना तभी आपको मज़ा आएगा, ठीक है। Sick at heart, sick at heart का मतलब होता है ग्रीविंग, वेरी डिसअपॉइंटेड जब होते हैं, that is sick at heart. भाई, भाई दिल से, दिल से बुरा लगता है भाई, वो वाला सिक एट हार्ट, ठीक है, वही वाला। Bare one's heart, bare one's heart का मतलब होता है to share one's intimate thoughts and feeling with one's person, ठीक है, that is bares one heart. Strike at heart का मतलब होता है to attack at central part, मतलब स्ट्राइक एट हार्ट आप ऐसे भी समझ सकते हो जैसे कि, अ, पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट जो है इंडिया का, इंडिया का जो पार्लियामेंट है वो उसका सेंटर है ना। अब सेंटर पे जब अटैक कर दिया जाए तो मतलब कि इंडिया के, अ, इंडिया पे स्ट्राइक एट हार्ट कर दिया है ना, उसके सेंटर पार्ट पे अटैक कर दिया है ना, ठीक है। Wear one's heart on one sleeve का मतलब होता है to make one's feeling apparent, ठीक है, बात आ रही समझ में। और ये दोनों सेम ही साउंड करते हैं, ठीक है, बेयर वंस हार्ट और wears one own heart, sorted. चलते भाई <clears throat> नेक्स्ट है भाई हमारा hand in glove. Hand in glove का मतलब होता है इन क्लोज कोल्यूजन और एसोसिएशन। जब आप जो है किसी से बहुत क्लोजली एसोसिएट होते हो, मतलब कि हैंड इन ग्लव, ये हमारी हैंड की थीम चल रही है भाई। नेक्स्ट है हमारा get out of hand. Get out of hand का मतलब होता है टू समथिंग, जो चीज़ हमारे कंट्रोल से आउट हो जाए, है ना, कि भाई ये तो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, मतलब गेट आउट ऑफ हैंड हो जाना। टिप वन हैंड्स का मतलब होता है रिवील वंस इंटेंशंस इनएडवर्टेंटली, मतलब कि बहुत ही अनइंटेंशनली आपने क्या किया, बहुत ही अनइंटेंशनली आपने किसी के इंटेंशंस को रिवील कर दिया, है ना, that is tip one's hand करना। Wash your hands off something मतलब कि to stop being involve in something, है ना, कि भाई मतलब कि मैं इसके अंदर अब नहीं हो सकता, आप ही करो इस काम को, मतलब कि मैंने उस काम से हाथ धो लिया अपने, ठीक है। Take matter into your own hands का मतलब हो गया to deal with, with a problem yourself, है ना, कि भाई मैं इस, अ, काम से मैं अब देखूँगा, अपने हाथ में मैं लेता हूँ इसका काम का charge, that is to, uh, uh, take matter in your own hands, ठीक है। नेक्स्ट है भाई गो हैंड विद समवन, मतलब कि क्लोजली कनेक्ट हो जाना किसी से, ठीक है, that is go hand with someone. Next theme है भाई हमारी बुक। बुक हो गया भाई हमारा ब्रिंग सम, uh, बुक से हमारा पहला जो ईडियम निकल के आ रहा है ब्रिंग समवन टू बुक, मतलब कि टू पनिश समवन ऑफिशियली, किसी को जब आप ऑफिशियली, uh, पनिश करते हो मतलब होता है उसका ब्रिंग समवन टू बुक, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारा in someone's good book. In someone's good book का मतलब होता है इन फेवर विद समवन, है ना, मतलब कि, अ, आप किसी बात को रखते हो मैं भी उस बात के फेवर में हूँ, तो मतलब कि I am in your good book, right.
नेक्स्ट है भाई हमारा cook the book. Cook the books का मतलब होता है to change number dishonestly. Yes भाई, uh, कभी कभार क्या होता है कि जैसे कि मान लो uh, कोई कंपनी की आपकी एक्सेल शीट है, ठीक है, अब आप जैसे कि मान लो, चलो uh, ये छोड़ो, आपकी जो है किसी सब्जेक्ट की जो है मार्क्स की शीट आपके हाथ में है, है ना, एक्सेल शीट आपके हाथ में है, या फिर मान लो टीचर ने सबके सारे टीचर्स के बच्चों के नाम लिखे हुए हैं, उसके आगे मैथ्स में उनके क्या क्या मार्क्स है वो लिखे हुए हैं, ठीक है। तो अब आपके मान लो फोर्टी में से थर्टी फाइव नंबर आए हैं और वो पाँच जो हम कैसे लिखते हैं, पाँच हम बिल्कुल इस तरीके से लिखते हैं पाँच, ठीक है। तो थर्टी फाइव ऐसे लिखा हुआ है आपका, आपने क्या करा, इस पाँच को ऐसे करके छः बना दिया, है ना, बिल्कुल इस तरीके से छः बना दिया कि वो पाँच दिख ही ना रहा, वो छः लग रहा है। मेरे तो फिर भी ऐसा पाँच और छः दोनों दिख रहा है, आपने इस तरीके से बना दिया वो थर्टी सिक्स दिख रहा है। तो आपने क्या करा, नंबर चेंज कर दिए, तो मतलब कि कुक द बुक हो गया। Sorry I am so sorry यार, अलार्म बज गया, ठीक है, कुक द बुक हो गया, हाँ जी, कुक द बुक, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा an open book. An open book का मतलब होता है कि भाई मैं तो खुली किताब हूँ, स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, जो पूछना है पूछ, है ना, that is an open book. Next है हमारा by the book strictly. By the sorry by the book का मतलब होता है आपका जब आप अकॉर्डिंग टू रूल्स चलो, जैसे कि हमारी इंडिया है, ये भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग ही चलती है ना, एक बुक के अकॉर्डिंग चलती है, तो वैसे ही जब आप एक बुक के अकॉर्डिंग चलो, that is by the book, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारा टू जज a book by its cover. ये आप सभी को पता है, है ना, किसी आ, किसी भी इंसान को उसकी अपेयरेंस के अकॉर्डिंग जज नहीं करना चाहिए, तो वहाँ हम यूज़ करते हैं टू जज a book by its cover. Next theme है भाई हमारी सी। सी का है हमारा at at the sea. At the sea का मतलब I am at the sea जब आप यूज़ करोगे इसका मतलब है कि आप बहुत ही कंफ्यूज हो, पजल्ड हो बिल्कुल कि भाई I am at the sea now, ठीक है, दूर दूर तक से सिर्फ मुझे पानी ही पानी दिखाई दे, कुछ पता ही नहीं चल रहा, कंफ्यूज हो गया मैं, है ना। नेक्स्ट है भाई हमारा, ये हमारा फर्स्ट था। नेक्स्ट है हमारा between devil and deep blue sea, मतलब कि facing two equal unpleasant situation, मतलब कि मान लो आप खड़े हो, आप सोच रहे हो कि भाई अगर मैंने प्लान ए अपनाया तो भी मैं मरा, मैंने प्लान बी अपनाया तो भी मैं मरा, है ना, तो वहाँ पे आप लगाते हो between devil and deep blue sea, वहाँ पे आप यूज़ करते हो। नेक्स्ट है भाई हमारा ऑन द हाई सी, मतलब कि इन इंटरनेशनल वाटर्स, मतलब कि एक ऐसा सी जैसे है ना वो आ, ये मान लो ये सी है, ठीक है, तो इधर वाला पानी जो है वो आ, मान लेते कंट्री वाई यूज़ कर रही है, ये वाला कोई कंट्री एक्स पानी यूज़ कर रहा है, तो ऐसा सी वाला पॉइंट मतलब कि जो कि दो देश के बीच में ऐसे आ रहा हो वहाँ पे यूज़ करते हैं on the high seas. I am on the high seas, मतलब कि मैं बॉर्डर के पास हूँ बिल्कुल ही ऐसे वाला, ठीक है। फोर्थ है हमारा a sea change. A sea change का मतलब होता है कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म हो जाना, बिल्कुल ही कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन हो गई, वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं अ सी चेंज, ठीक है। फिफ्थ है भाई हमारा एट सी लेवल का मतलब होता है as the ocean, sorted. Sixth है हमारा Follow the sea, follow the sea का मतलब होता है to live a sailor's life. जब आप एक सेलर्स की तरह लाइफ जीते हो, मतलब कि फॉलो the सी, आप सी फॉलो कर रहे हो। सॉर्टेड। नेक्स्ट है भाई हमारा क्लाउड। नेक्स्ट uh, ये जो हमारा क्लाउड वाली थीम है बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लेना। सबसे पहला जो हमारा आता है under a cloud. Under a cloud आप यूज़ कर सकते हो जब आप अंडर सस्पिशन होते हो, है ना, निगरानी में रखते हो किसी को, वहाँ पे आप अंडर अ क्लाउड रखते हो, इस ईडियम को यूज़ करते हो। नेक्स्ट है भाई हमारा क्लाउड नाइन। क्लाउड नाइन का मतलब हो गया जब आप बहुत एक्सट्रीमली हैप्पी हो, जैसे कि आपका मान लेते हैं Shri Ram college of commerce में एडमिशन हो जाए, या आपका Shaheed Sukhdev college of business studies में एडमिशन हो जाए, I am Indore में एडमिशन हो जाए, तो आप क्या होगा, आप क्लाउड नाइन पर होगे उस वक्त, है ना, तो बहुत extremely happy, that means cloud nine. Third है भाई हमारा in the cloud. In the clouds का मतलब होता है जो कि बहुत ही अनरियलिस्टिक हो, है ना, इम्प्रैक्टिकल हो, that is in the cloud. ठीक है, कुछ लोग होते हैं ना जो कि अपने ही बबल के अंदर जी रहे होते हैं कि ज़िंदगी इस तरीके से ही चलती है, वहाँ पे हम ये इन the cloud के he is in the cloud, मतलब कि उसकी अपनी जीने का अपना ही एक बबल है, बस लेटा लेटा उसी बबल के बारे में सोचता है कि यार ऐसा होता है ऐसा होता है, बट एक्चुअल में रियलिटी ऐसी नहीं होती है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है ना चीज़ों को, तो वो वहाँ भी यूज़ करते हैं। फोर्थ है भाई हमारा cloud on the horizon. Cloud on the horizon का मतलब होता है something that threatens to cause problem, ठीक है, that is cloud on the horizon. चलते हैं नेक्स्ट है भाई हमारा फ्रेंड, और यहाँ पे आ, फे, फे, फेयर वेदर फ्रेंड और हमारा ऑल वेदर फ्रेंड, इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, इसको क्लियर करेंगे। सबसे पहला हमारा होता है बॉसम फ्रेंड। बॉसम फ्रेंड होता है हमारा जो कि बहुत ही क्लोज फ्रेंड होता है, उसको हम बॉसम फ्रेंड कहते हैं, ठीक है, जो कि चड्डी बड़ी जिसे हम कहते हैं, है ना। नेक्स्ट है भाई हमारा फास्ट फ्रेंड। फास्ट फ्रेंड्स होते हैं हमारे अच्छे दोस्त हैं, लॉयल दोस्त हैं, वहाँ पे हम फास्ट फ्रेंड्स यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑल वेदर फ्रेंड का मतलब होता है एक ऐसा दोस्त जो कि आपके अच्छे समय में भी आपके साथ है और आपके बुरे वक्त में भी आपके साथ है, वो होता है all weather friend. Fair weather friend जो होता है, हमें लगता है जैसे ईडियम आ गया फेयर वेदर फ्रेंड, तो हमें लगता है फेयर वेदर मतलब कि अच्छा दोस्त, नहीं, ये ऐसा दोस्त होता है जो कि अच्छे समय में तो आपके साथ है पर बुरे समय में आपके साथ नहीं होगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा फेयर वेदर फ्रेंड। सॉर्टेड वाली बात। नेक्स्ट, नेक्स्ट है भाई हमारी थीम स्टोन। तो स्टोन से हमारा पहला जो ईडियम निकल के आता है वो होता है leave no stone unturned. Leave no stone unturned का मतलब होता है कि भाई आपने जो है अगेन हमारा जो एक नेक वाला ईडियम यूज हुआ था, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कौन सा था वो, आपने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया, ठीक है, तो मतलब कि लीव नो स्टोन अनटर्न्ड का मतलब हो गया टू do everything possible, आपने सारी चीजें कर दी, सारे जतन कर दिए, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारा at a stone's throw. At a stone's throw का मतलब होता है जो चीज़ बहुत ही पास हो। बच्चों को पता है क्या लगता है, बच्चों को लगता है एट अ स्टोन्स थ्रो मतलब जो चीज़ बहुत दूर है। नहीं भाई, मान लो आपने स्टोन फेंका तो वो पैराबोला बनता हुआ आपको दिख जाएगा ना कि कहाँ गिरा है, पास में तो गिरा होगा, या आप श्री कृष्ण थोड़ी हो कि आपने अगर सीधा फेंका तो चलता ही चला जाएगा, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो at at a stone's throw का मतलब होता है जो चीज़ बहुत ही क्लोज होती है।
सॉर्टेड है। थर्ड है भाई हमारा a rolling stone. A rolling stone का मतलब होता है अ पर्सन who wonders, जो घुमक्कड़ होता है, बिल्कुल इधर उधर इधर उधर घूमता रहता है, उसको बोलते हैं रोलिंग स्टोन, है ना, लुढ़कता ही रहता है, लुढ़कता रहता है इधर से उधर, ठीक है। <clears throat> फोर्थ है भाई हमारा cast stones against the wind. Cast stones against the wind का मतलब होता है to do something futile, sorted वाली बात। नेक्स्ट है भाई हमारा नेक्स्ट थीम हमारी है टर्न, और हमारा पहला ईडियम जो टर्न से निकल कर आता है that is turn up one's nose, turn up one's nose at, मतलब कि टू रिजेक्ट समथिंग। आपने जो है ऐसे करके आपने किसी से ऐसे नाक मोड़ ली है ना, ऐसे मोड़ देना नाक, मतलब कि रिजेक्ट करा, हाँ हटा इसको, वो वाला चीज़ हो गया, ठीक है। दूसरा हो गया हमारा turn your hand to something. Turn your hand to something का मतलब हो गया undertake any task with less experience, मतलब कि turn your hands to something, क्या हाँ हाँ हो जाएगा, अरे हो जाएगा, आता नहीं है बंदे को कुछ भी, हाँ हो जाएगा, अरे मैं कर दूंगा, तो वो लेस एक्सपीरियंस के साथ आपने किसी चीज़ को जो है अपना लिया, that is turn your hand to something, ठीक है। <clears throat> तीसरा है हमारा टर्न वंस हेड, मतलब हो गया टू फील प्राउड, है ना, that is turn one's head. Fourth हो गया हमारा आउट ऑफ टर्न का मतलब हो गया नॉट इन करेक्ट ऑर्डर, जो चीज़ करेक्ट ऑर्डर में ना हो that is out of turn. Next है भाई हमारा जो हमारी थीम है वो अर्थ और ग्राउंड से रिलेटेड है, ठीक है। तो हो गया सॉल्ट ऑफ द अर्थ का मतलब हो गया a very good honest person, है ना, जो कि बहुत अच्छा बहुत ही ईमानदार बंदा हो, उसको हम बोलते हैं salt of the earth. Sorted है भाई। दूसरा है हमारा run to ground. Run to ground का मतलब हो गया discover after a lot of searching, मतलब कि वो चीज़ जो कि बहुत ढूंढने के बाद आपको मिली हो, that is run to ground, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारा go to the ends of the earth. Ends of the earth मतलब कि भाई यहाँ से यहाँ तक जाने का मतलब समझ समझ लेना, इसका मतलब हो गया डू एनीथिंग पॉसिबल। देख रहे हो इसी थीम पे, इसी पे हमने तीन ईडियम्स पढ़े हैं, मुझे बताना वो तीन ईडियम्स कौन कौन से कमेंट सेक्शन के अंदर। फोर्थ है भाई हमारा, ये हमारा थर्ड था। फोर्थ है हमारा fall on, fall on stony ground. Fall on stony ground का मतलब होता है कंप्लीटली आप किसी को इग्नोर कर दो, है ना, फॉल ऑन स्टोनी ग्राउंड मतलब इग्नोर कर देना। चलते हैं नेक्स्ट है भाई, नेक्स्ट थीम हमारी माइंड। तो यहाँ पे कहता है पहला जो हमारा ईडियम है to give a peace of mind, है ना, टू स्कोल्ड और रिब्यूक करना, that is to give a peace of mind, ठीक है। सेकंड है भाई हमारा to speak one's mind. To speak one's mind का मतलब हो गया to be frank and honest, है ना, किसी से फ्रैंक होना, ऑनेस्ट होना, मतलब कि टू स्पीक वंस माइंड, ठीक है। At the back of one's mind, at the back of one's mind का मतलब हो गया ये हमारा सबकॉन्शियस माइंड जो होता है वहां से कि भाई आप मेरे थॉट में हो, ठीक है, that is at the back of one's mind, ठीक है। फोर्थ है भाई हमारा cast one one's mind back का मतलब हो गया टू रिकॉल समथिंग, है ना, किसी को रिकॉल करना, that is cast one's mind back. Sorted. किसी चीज को भी रिकॉल कर सकते हो, किसी इंसान को भी आप रिकॉल कर सकते हो, वो हो गया हमारा। नेक्स्ट थीम है भाई हमारा स्वॉर्ड्स। स्वॉर्ड्स का हमारा जो पहला ईडियम निकल के आता है that is cross swords. Cross swords का मतलब हो गया कि भाई डिसअग्री कर रहे हो आप किसी चीज़ से, दैट इज क्रॉस स्वॉर्ड्स, है ना। नेक्स्ट है भाई हमारा डैमसल स्वॉर्ड्स का मतलब हो गया कांस्टेंट थ्रेट जब आप किसी को देते हो, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारा एट स्वॉर्ड्स पॉइंट का मतलब हो गया एंटागोनिस्टिक हॉस्टाइल, मतलब कि भाई uh, लड़ाई झगड़े वाली सीन यहाँ पे आपको दिखती है एट स्वॉर्ड्स पॉइंट, ठीक है। फोर्थ है भाई हमारा डबल एज स्वॉर्ड का मतलब हो गया something with both good and bad consequences, जिसके uh, अच्छे और बुरे दोनों परिणाम हो, that is double edge sword, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारा वंस, तो वंस का हमारा पहला जो ईडियम हो जाएगा that is once in a life time. Once in a life time मतलब जो कि पूरी ज़िंदगी में एक ही बार हो, है ना, never likely to happen again, जो कि बार बार नहीं होगा, उसको हम क्या कहते हैं वंस इन अ लाइफ टाइम। वो तो सेंटेंस उससे ईडियम से ही क्लियर हो रहा है। Once in a blue moon का मतलब होता है जो चीज़ बहुत ही रेयर होती है, है ना, that is once in a blue moon, right. Third, once and for all, once and for all का मतलब हो गया फाइनल एंड डेफिनेटली, जो चीज़ होती है उसको मतलब वंस एंड फॉर ऑल, ठीक है। हमारा नेक्स्ट है भाई, नेक्स्ट ईडियम हमारा क्या रहा है, मेजर ट्वाइस कट वंस, मतलब कि हर एक स्टेप को बहुत ही केयरफुल लेना, वहां पे हम यूज करते हैं ये idiom measure twice cut once, sorted है। तो uh, इसमें हमारे इतने ही जो है ईडियम एंड फ्रेजेस हैं, और इस वीडियो के अंदर जो है हमने uh, लगभग लगभग अप्रॉक्सीमेटली 75 टू 80 इडियम्स जो है हमने कवर अप किए हैं। और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आप ज़रूर बताना कि नेक्स्ट आप टॉपिक मुझसे कौन सा पढ़ना चाहते हो, मैं उसी पे जो है प्रॉपर वीडियो, एक डेडिकेटेड कंप्लीट वीडियो जो है उसके ऊपर बना दूंगा। और बाकी आप फ्री ऑफ कॉस्ट प्रॉपर पूरा वर्बल एबिलिटी पढ़ना चाहते हो तो आप educaptain की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, वहाँ पे फ्री कोर्स में जाके आपको हमारा प्रॉपर जो अ, हमारा फ्री कोर्स है आपको वहाँ पे मिल जाएगा, वहाँ से आप प्रॉपर पढ़ाई कर सकते हो। आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye bye and take care, bye bye.